नमस्कार अराइज नियूज में आपका स्वागत है तो पेश है आज की एहम खबरे धनवाद के निर्सा के एसी एल मुगमा एरिया अंतरगा चापापूर कोलियरी में बीती रात केबल चोरों ने जम कर आतंक मचाया लोटेरों ने हत्यारों की नौक पर कर्मीों को बंदक बनाकर लाखों का केबल चोरी कर लिया और भागने लगे इसी बीच एक E.C.L. कर्मी कासीनात कोरी के पुत्र संजीब कोरी ने जब सोर मचाया तो केबल चोरों ने उस पर बम्ट से हमला कर दिया जिसमें इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई उधर संजीब की दुखद मौस से इस्थानी ग्रामिनों का गुस्टा फूट पड़ा और वो उसके सब को लेकर चापापुर कोलियरी के पास बैट कर बिरोत प्रदर्सन करने लगे उधर कुछी समय में ये खबर आग की तरह फैल गई और एसी एल प्रवंदन के साथ ही राजनेतिक दलों के नेता भी मौके पर पहुँच गए इसी करम में मौके पर पहुँची निर्सा विदाय का पढ़ना सेन गुपता ने पीडित परिवार को सांतुना दी साथ ही इस मामले की जांच और दोसियों पर कारवाई की मांगी बही मौके पर पहुचे राजत के प्रदेश महमंत्री तारापदो धीवन ने इस घटना की गोर निंदा की और इस्थानिये प्रशासन बासी आई सेफ को आड़े हातों लिया इस बहुत ही दुखा था बरमाहा था और इसका ब्यान मने क्या नहीं जा सकता है जो परिवार का च्छती हुआ है उस परिवार एकदम आंधी के तरह उजड़गी है उसका एक ही बेटे थे और वो बेटा इतना सुन्दर था इतना मिलनसार था क्या बताए आपको तो मतलब भ्यान नहीं कर सकते उस दूख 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 की व وہ लोग को उस परिवार के साथ है और इस तरा उनको साहता करे यह दुख को सहने के लिए हम लोग जीम साभी बारता हुई जीम साभ का बहुती ही मने आपका पोजितिव बात हम बोले कि हम तुरंट मतलब इसको बुलाते हैं सबको बुलाकर जो यह है आपको सुरच्चा के बंदोबस्तफ के लिए हम लोग पुरा कड़ी कदम उठाएंग लेकिन सियासेव को क्यों रखा जाता है अगर पांप जहां पर जाहता है हमारा भीटी पांप जंगल में है कहीं मतलब रस्ता पर है वो उससे में अगर नहीं घुमेगा संपत्ति का रच्चा नहीं कर सकता है तो सियासेव किसलिए है उधर ECL मुगमा एरिया जीम आनन घटना की खबर सुनकर तुरंत मौके पर पहुँच गए और प्विलित परिवार को सांतोना देने के साथ ही हर संभाम मदद का आश्वासन दिया इस अप्तेंत दुखत समय पे मैं शुकातु परिवार के जवार की अपनी सोक समतापना वेर्ट करता हूँ इस घटना की जिन्दी मुंदा की जाए वो कम है और मैं भरवान से यहीं काड़ना करता हूँ बहीं इस अप्चर पर पहुंचे जारखन मुक्ति मोर्चा के जिला ध्यक्ष लखी सोरेन ने घटना की निंदा करते हुए पिर्शासन से गस्ती टीम को और अधिक एक्टिव करने की मांगी और पीडित परिवार को धानस बनाया प्रक्ते के काम के चुरों को यह 45,000,000,000 खसम तके नहीं बड़ा वागता हुए उसको ले जारे तो चुरों के से बाहर निकले और जो फ़ला की है किसी पर उसका लगका को गम से हमला किया कि तो पर परम से हमला किया और हमने बुली तरह खाइल हो गया और जो हमारी में चा लोग नजज़त पड़े गाड़ लाएँ लेजमें तो आगावी किया था कि हम लोग फनूप लिए आएंगा और तो पही नहीं पर भाई भी है कि इसे अचित नहीं बिया और इसका इस्तरा के हम लोग अन पर बात में चाहा था कि अब लोग गाट कम गया तरह हर को हलांकि राजनेतिक दलों के नेताओं वा ईसी एल प्रवंदन से वारता के बाद ग्रामीन, मिर्तक, संजीब के सब के पोस्माटम को राजी हुए लेकिन सवाल ये है कि इस्थानी लोग कब तक यूँ ही केबल चुरों बाद दूसरे लोटेनों के आतंक के साए में जीने को मजबूर रहेंगे AI News के लिए पबन मोदी के रिपोर्ट